नमस्कार दोस्तों, ExamDream में आपका स्वागत है। दोस्तों, पिछली वीडियो में मैंने आपको अपने एक क्लोज रिलेटिव जो कि यूपी पुलिस में radio operator हैं, उनकी salary की pay slip दिखाकर आपको बताया था कि radio operator ki salary कितनी होती है और अन्य क्या-क्या facilities होती हैं, सब उस वीडियो में मैंने आपको बताया था। तो दोस्तों, अगर आपको उस वीडियो को देखना हो तो उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और कमेंट सेक्शन में भी उसका वीडियो का लिंक जो है पिन कर दूंगा, तो आप चाहें तो उसको देख सकते हैं। तो दोस्तों, उस वीडियो में आप सबने कमेंट करके हमसे जो भी डाउट पूछे थे उनको क्लियर करने के लिए आज हम आपके लिए एक डिटेल्ड वीडियो लाए हैं। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमको सपोर्ट कीजिए। आपका सपोर्ट ऐसे ही मिलता रहेगा तो हम ऐसे ही जेन्युइन और सच्ची जानकारी आपके लिए लाते रहेंगे। दोस्तों, आपका जो भी डाउट हो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं और हम आपका डाउट क्लियर कर देंगे और आपकी जो भी प्रॉब्लम हो उसको सॉल्व करने के लिए हम भविष्य में वीडियो अपलोड करते रहेंगे। तो आप दोस्तों, देरी किए बिना शुरू करते हैं अपनी वीडियो। सबसे पहले हम जानेंगे training में कितनी salary मिलती है। दोस्तों, UP police radio operator को training में पूरी पूरी salary मिलती है। जैसे यूपीएसआई की training में सिर्फ उनको मानदेय दिया जाता है, मतलब training में उनको अराउंड तीन चार हज़ार दिया जाता है यूपीएसआई वालों को। पर radio operator के साथ ऐसा नहीं होता है, इनको फुल पैसा दिया जाता है, फुल salary मिलती है training में। और कोई भी पोस्ट हो, चाहे वर्कशॉप हैंड हो, चाहे असिस्टेंट ऑपरेटर हो, चाहे हेड ऑपरेटर हो, सबको training में फुल salary मिलती है। तो salary के लिए आप इसमें एकदम निश्चित रहें, आपको training में ही अपनी पूरी पूरी salary मिलती रहेगी। नेक्स्ट है कि दोस्तों, इसमें duty कितने घंटे की होती है। तो दोस्तों, इस जॉब में duty हावर्स बिल्कुल ऑफिस टाइम का है। आपको नौ बजे ऑफिस जाना है और पाँच बजे ऑफिस से अपने कमरे पर वापस आ जाना है। पर दोस्तों, अगर आपकी पोस्टिंग जो है वो डायल हंड्रेड जो होता है, डायल हंड्रेड के कंट्रोल रूम में है, तो आपको उसमें नाइट duty भी करनी पड़ती है डायल हंड्रेड में। पर जो डायल हंड्रेड उसमें आपको नाइट duty में सिर्फ अपने ऑफिस में रेडियो सिस्टम के ऊपर बैठना होता है। आपको अपने रेडियो सिस्टम को मैनेज करना होता है रात के समय, और दिन में भी मैनेज करना होता है। पर अगर आपकी जैसे कहीं और होती है मुख्यालय वगैरह में, तो आपको सिर्फ दिन की duty करना है। पर डायल हंड्रेड एक ऐसी सर्विस है जिसमें आपको नाइट की duty करना पड़ता है। इसलिए डायल हंड्रेड में अगर आपकी पोस्टिंग है तो उसमें उसमें आपको एक एडवांटेज ये मिल जाता है कि डायल हंड्रेड में पोस्टिंग होने पर आपको लगभग दो तीन हज़ार रुपये salary अधिक बढ़कर मिलती है। तो इसमें आपको ये बेनिफिट रहता है डायल हंड्रेड में कि आपको दो तीन हज़ार रुपये ज़्यादा मिल जाते हैं salary में। नेक्स्ट बात करते हैं कि इसमें होम डिस्ट्रिक्ट में पोस्टिंग मिलती है कि नहीं मिलती है। तो दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम लोग जिस डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले होते हैं उसको कहा जाता है होम डिस्ट्रिक्ट, और उस डिस्ट्रिक्ट को टच करने वाले जो बगल के ज़िले होते हैं उनको कहते हैं बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट। सिविल पुलिस में क्या होता है कि सिविल पुलिस में आपको ना ही होम डिस्ट्रिक्ट मिलता है और ना ही अगल बगल के बॉर्डर के डिस्ट्रिक्ट मिलते हैं। पर radio operator में आपको एक बेनिफिट होता है, वो ये होता है कि आपको बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट, मतलब जो आपका होम डिस्ट्रिक्ट है उसके जो बगल के डिस्ट्रिक्ट हैं, तो बगल के डिस्ट्रिक्ट में आपको पोस्टिंग बड़े आसानी से मिल जाती है। तो इसमें आपको ये एडवांटेज मिल जाता है।
नेक्स्ट है कि संडे और फेस्टिवल्स की छुट्टी मिलती है कि नहीं मिलती है। तो दोस्तों, अगर आप radio operator की पोस्टिंग जो है वो अगर महानगर लखनऊ में जो पुलिस रेडियो का हेड क्वार्टर है, अगर radio operator की पोस्टिंग वहाँ पर होती है तो वहाँ पर संडे के दिन हाफ टाइम की छुट्टी मिलती है और फेस्टिवल्स पर पूरी पूरी छुट्टी मिलती है। जैसे भी जितने भी गस्टेड त्यौहार होते हैं, गस्टेड छुट्टी होती हैं, उसमें आपको पूरे दिन की छुट्टी मिलती है और संडे के दिन सिर्फ हाफ टाइम की छुट्टी होती है। पर यदि आपकी पोस्टिंग पुलिस लाइन के कंट्रोल रूम में है या डायल हंड्रेड के कंट्रोल रूम में है तो आपको ना ही संडे की छुट्टी मिलती है, ना ही कोई फेस्टिवल की छुट्टी मिलती है। ना तो आपको संडे के दिन छुट्टी मिलती है, ना ही किसी गस्टेड त्यौहार के दिन। तो आपको वहाँ पर रोज़ duty करनी होती है। कहाँ पर? पुलिस लाइन के कंट्रोल रूम में और डायल हंड्रेड के कंट्रोल रूम में। नेक्स्ट है कि रिटायरमेंट तक किस पोस्ट तक पहुँचेंगे। तो देखिए, जो कर्मशाला कर्मचारी के पद पर भर्ती होंगे तो कर्मशाला कर्मचारी जो होती है वो होती है कांस्टेबल के इक्विवेलेंट रैंक। तो अगर आप कर्मशाला कर्मचारी में डायरेक्ट भर्ती होते हैं तो उसमें आप जब मैक्सिमम प्रमोट होंगे तो रिटायरमेंट तक आप मैक्सिमम मैक्सिमम कहाँ तक पहुँच सकते हैं? हेड ऑपरेटर, जो एक स्टार लगाता है, बस आप वहाँ तक पहुँच सकते हैं। फिर नेक्स्ट बात करते हैं असिस्टेंट ऑपरेटर के बारे में। असिस्टेंट ऑपरेटर जो है वो हेड कांस्टेबल के इक्विवेलेंट रैंक होती है। अगर आप डायरेक्टली असिस्टेंट ऑपरेटर के पद पे भर्ती होते हैं तो रिटायरमेंट तक आपको रेडियो एसआई, जो कि अपने कंधों पर दो स्टार लगाता है, पुलिस के सब इंस्पेक्टर के इक्विवेलेंट रैंक होती है, आप रिटायरमेंट तक मैक्सिमम वहाँ तक पहुँच सकते हैं। पर अगर आप भर्ती होते हैं डायरेक्टली हेड ऑपरेटर के पद पे, जो कि अपने कंधे पर एक स्टार लगाता है, तो अपने रिटायरमेंट तक आप रेडियो इंस्पेक्टर, जो कि तीन गोल्डन स्टार लगाता है, पुलिस के इंस्पेक्टर के इक्विवेलेंट रैंक होती है, आप वहां तक पहुंच सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट है कि लाइफ स्टाइल कैसी रहती है। दोस्तों, इस जॉब की लाइफ स्टाइल बहुत ही ईजी होती है और बहुत ही स्मूथ होती है। कोई भी वर्कलोड नहीं होता, कोई हैक्टिक नहीं होती है और ना ही आपकी लाइफ को कोई रिस्क होता है। और आपको पढ़ाई के लिए भरपूर टाइम मिलता है, फैमिली के लिए भरपूर टाइम मिलता है, छुट्टी की कोई समस्या नहीं होती है। आप जब चाहें तब और जितनी लंबी छुट्टी चाहें उतनी लंबी छुट्टी ले सकते हैं आप। पर यह ध्यान रखिए कि साल में आपको सिर्फ नब्बे दिन की छुट्टी मिल पाती है, मतलब एक साल में तीन महीने की छुट्टी आपको अलाउ होती है। तो दोस्तों, आपके जो भी कमेंट हो, जो भी डाउट हो, आप कमेंट में हमसे पूछ सकते हैं। और दोस्तों प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमको सपोर्ट कीजिए। आपके चैनल सब्सक्राइब करने से हमको मोटिवेशन मिलता है दोस्तों, और फिर हम आपके लिए और भी ज़्यादा मेहनत करेंगे और बहुत अच्छी वीडियोस लाते रहेंगे। तो हमारी वीडियो को पूरा लास्ट तक देखने के लिए दोस्तों आपका धन्यवाद। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।